हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ क्लास टेन बायोलॉजी जीव जनन कैसे करते हैं पार्ट से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है पुनरुद्भवन। पुनरुद्भवन को हम दूसरे नाम से जानते हैं पुनर्जनन। ठीक है, पुनर्जनन मैं आप लोगों को बताऊंगा या पुनरुद्भवन किसे कहते हैं विथ एग्जाम्पल एंड उसका चित्र सहित। तो दोस्तों आइए आज हम देखते हैं पुनरुद्भवन। मैंने अगले वीडियो में बीजाणु जनन पढ़ा दिया है, अगर नहीं देखे हो तो देख भी सकते हैं। आइए आज मैं देखता हूँ पुनरुद्भवन। बहुत छोटे छोटे टॉपिक मैं आप लोगों को क्लियर कराऊंगा और ये दो नंबर में पूछे भी जा सकते हैं योर बोर्ड एग्जाम में। दोस्तों चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ताकि मैं आप लोगों को अच्छे अच्छे वीडियो दे सकूं। आइए देखते हैं सरल प्राणियों को, ये सब N C E R T book से है, मैंने ये पूरा N C E R T book से लिखा है। आप अपने N C E R T book में पेज नंबर 144 नंबर पर देख सकते हैं। ठीक है, आप इतने पेज पर जाके N C E R T book में देख सकते हैं। देखिए सरल प्राणियों को, किसको, सरल प्राणी को यदि कई टुकड़ों में काट दिया जाए, जो सरल प्राणी होते हैं अगर हम उसे कई टुकड़ों में काट देते हैं या काट दिया जाए तो प्रत्येक टुकड़ा विकसित होकर पूर्ण जीव, पूर्ण जीव का अर्थ होता है जो पुराना जीव होता है, जो उसके जनक होते हैं। जैसे इसमें मैंने लिखा है प्लेनेरिया, प्लेनेरिया जैसे प्लेनेरिया का पूर्ण जीव जो आप काटेंगे फिर उसी की तरह का जीव हो जाएगा। ठीक है, पूर्ण जीव का निर्माण कर देता है। यह पुनर् क्या पुनरुद्भवन कहलाता है। देखिए जैसे आपने लिया एग्जाम्पल के लिए, एग्जाम्पल के लिए प्लेनेरिया में पुनरुद्भवन, प्लेनेरिया को आप एक को अगर तीन भागों में काटें तो वो तीनों भाग क्या होगा, एक नए जीव में विकसित हो जाएगा, एक नया जीव प्राप्त होगा। अभी मैं आप लोगों को चित्र सहित समझा देता हूँ, लेकिन एक बार और देख लें। सरल प्राणियों को, जो सरल प्राणी होते हैं यदि कई टुकड़ों में काट दिया जाए, उसे हम कई टुकड़ों में काट देते हैं, ये आपका कई टुकड़ों में काट दिया जाए तो प्रत्येक टुकड़ा विकसित होकर पूर्ण जीव, जो पुराना जीव है, ठीक है, जैसे प्लेनेरिया है तो प्लेनेरिया की तरह ही पौधे का निर्माण कर देता है। यह प्रक्रिया जो है पुनरुद्भवन कहलाता है। आइए अब मैं आप लोगों को N C E R T book में चित्र सहित आप लोगों को समझा देता हूँ। ये आप लोग देख सकते हैं पुनरुद्भवन या पुनर्जनन। ये है प्लेनेरिया का चित्र। किसका है? प्लेनेरिया का। ये देख सकते हैं प्लेनेरिया में पुनरुद्भवन। आइए अब हम देखते हैं, आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरह से समझाने की प्रैक्टिस करूंगा। देखिए इसने लिया एक प्लेनेरिया, एक पौधा प्लेनेरिया का, क्या लिया, एक पौधा। ये क्या है, प्लेनेरिया।
आइए मैं यहाँ लिख देता हूँ और आप नोट्स भी कर सकते हैं। देखिए, इसे तीन भागों में काट दिया गया, एक सरल जीव को तीन भागों में काट दिया गया। ये तीन भाग हैं, एक, वन, टू, थ्री, इन्हें तीन भागों में काट दिया गया। फिर देखिए कुछ इस प्रकार की संरचना बनाती हैं ये सब। ये ऊपर का भाग, ये बीच का भाग एंड ये सबसे नीचे का भाग। फिर देखिए, फिर ये चौथे स्टेप में ठीक उसी प्रकार का जीव हो जाती हैं जो कि पूर्ण जीव था, पुराना जीव था प्लेनेरिया का। ठीक उसी प्रकार से एक जीव से तीन जीव का निर्माण होता है। यहाँ एक प्लेनेरिया को तीन भागों में काटा गया और ये तीन भाग तीन प्लेनेरिया का निर्माण किया। ठीक है, इसी के कहते हैं पुनर्जनन। पुनर्जनन का अर्थ है एक, देखिए इसे काट दिया गया तो ये एक प्रकार से मृत हो गया, फिर ये मृत भी होकर पुनर्जनन यानी कि दोबारा जन्म लिया। पुनर् मतलब दोबारा जनन का अर्थ होता है जन्म लेना, ठीक है, दोबारा जन्म लिया। तो यही है पुनर्जनन की चित्र सहित एग्जाम्पल। और परिभाषा तो आप लोग समझ ही गए होंगे, अगर नहीं समझे हो आइए एक बार और समझा देता हूँ, और आप लोग अपने इंपॉर्टेंट नोट्स में इसे नोट्स भी कर सकते हैं। दोस्तों आप लोग पेज नंबर इतने पे जाके इसका विस्तृत अध्ययन कर लीजिए, ठीक है, और अच्छी तरह से इसे याद कर लीजिए। सरल प्राणियों को यदि कई टुकड़ों में काटा जाए तो प्रत्येक टुकड़ा विकसित होकर पूर्ण जीव का निर्माण कर देता है। यह प्रक्रिया जो है पुनर् पुनरुद्भवन कहलाता है या पुनर्जनन कहलाता है। ये प्लेनेरिया में होता है। आप लोगों को देखिए मैंने प्लेनेरिया में बताया, आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कि पुनर् पुनरुद्भवन का एक दूसरा एग्जाम्पल, ठीक है। ये तो मैंने एक एग्जाम्पल बताया है, लेकिन आप लोग N C E R T book में अगर आप पढ़ेंगे तो आप लोगों को दूसरा एग्जाम्पल भी मिल जाएगा, लेकिन आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल के बटन को प्रेस करें ताकि मैं ऐसे नए नए वीडियो भेजूं आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा एक नए टॉपिक के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।